हेलो दोस्तों, आज 1 फरवरी 2023 है और आज के दिन हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने सुबह 11 बजे बजट पेश किया है। अब ये बजट होता क्या है, पहले तो आप ये समझिए, जो पूरे नेशन का बजट होता है उसे हम क्या कहते हैं, Union Budget. और पर्टिकुलर अगर स्टेट का होता है तो हम उसे क्या कहते हैं, स्टेट बजट। तो Union Budget आज 1 फरवरी 2023 के दिन हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने पेश किया है। आपको एक चीज़ हमेशा याद होनी चाहिए कि Union Budget जो होता है तो वो हमेशा आपको फाइनेंस मिनिस्टर जो है वही करते हुए दिखेंगे और कोई भी व्यक्ति नहीं करता है पेश। पेश कौन करेगा Union Budget को? Only finance minister of the current year. So ये कौन है? निर्मला सीतारमन जी, इन्होंने बजट पेश किया है। अगर हम देखें कि बजट आखिरकार होता क्या है तो देखिए गवर्नमेंट क्या हो, गवर्नमेंट क्या करती है, प्लान बनाती है। कब? एक साल के लिए। अगले एक साल में क्या खर्चा किया जाएगा, कहाँ रोड बनवाई जाएंगी, कहाँ ब्रिज बनवाए जाएंगे, क्या हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बनवाया जाएगा, अगर किसी को पेंशन देनी है तो कितनी देनी है, कब देनी है, कितना बजट रहेगा हेल्थ का, एजुकेशन का, ये सब कुछ पहले ही डिसाइड कर लिया जाता है। और वो कहाँ डिसाइड करते हैं, वो करते हैं हम डिसाइड Union Budget में। गवर्नमेंट का जो प्लान होता है वो एक ईयर के लिए होता है, यानी कि फिस्कल ईयर। अभी जो बजट आया है वो 2023 से 2024 तक, आज के दिन से अगले साल के जो जनवरी है थर्टी फर्स्ट जनवरी तक का, जनवरी तक वैलिड होगा। तो बेसिकली गवर्नमेंट Union Budget में क्या करती है, इसमें प्लान किया जाता है कि कितना रेवेन्यू जनरेट किया जाएगा और कितना स्पेंड किया जाएगा, यानी कि कलेक्शन ऑफ मनी और स्पेंड, ये प्लान किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा अगले नेक्स्ट ईयर के लिए। अगर आगे हम देखें, अगर डिटेल में इसे समझें तो जो Union Budget होता है उसके दो पार्ट होते हैं। पहला पार्ट होता है रिसीट, यानी कि गवर्नमेंट रुपया लाएगी कहाँ कहाँ से। अगर गवर्नमेंट को रोड बनवानी है, ब्रिज बनवाने हैं, अगर अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी देनी है जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ होते हैं, पेंशन देनी है, तो वो कहाँ से रुपया लाएगी उन सब कामों को करने के लिए। तो यहाँ पे उसको देते हैं हम नाम रिसीट। रिसीट मतलब कि रुपया लाना। तो गवर्नमेंट के पास रुपया कहाँ कहाँ से आएगा, पहले तो आप डेफिनेशन समझिए इसकी। रिसीट का मतलब होता है any source of money for the government is called receipt. Receipt में भी दो सोर्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि मेन सोर्स हैं। पहला है रेवेन्यू और दूसरा है कैपिटल। यहाँ पे आप देखिए रेवेन्यू जो होता है, पहले मैं इसे मिटा देता हूँ। रेवेन्यू इसमें क्या करते हैं हम, ये दो मेन सोर्स में, पहला है रेवेन्यू। इसमें गवर्नमेंट जो भी इनकम, अ, टैक्स, अ, भरा जाता है लोगों के द्वारा, जीएसटी, अगर आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हो तो आप जीएसटी देते हो, अगर, अ, कोई भी सामान बाहर से हमारे देश में आता है तो उस पर एक कस्टम ड्यूटी लगती है, डिविडेंड जो गवर्नमेंट को मिलते हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं।
तो यहाँ से जो भी रेवेन्यू जनरेट होता है, जो भी मनी कलेक्ट की जाती है, उसे हम कहते हैं रेवेन्यू। यहाँ से इनकम टैक्स, जीएसटी, कस्टम और डिविडेंड, यहाँ से जो भी मनी कलेक्ट की जाएगी उसे हम क्या कहेंगे, उसे कहेंगे हम रेवेन्यू। और कैपिटल क्या होता है, सेकंड नंबर पे जो कैपिटल आता है इसका मतलब होता है कि गवर्नमेंट लोन लेती है। लोन किससे लेगी, जो भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होंगे। हमारे देश का सबसे बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कौन है, आरबीआई। तो आरबीआई जैसे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से गवर्नमेंट जो है लोन लेती है। तो ये आप समझ गए कि किस तरीके से गवर्नमेंट फंक्शन करती है। अगर यहाँ पे आगे मैं आपको चार्ट के हिसाब से समझाऊँ तो यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट की रिसीट क्या होती है, रेवेन्यू रिसीट और कैपिटल रिसीट। रेवेन्यू रिसीट में क्या आता है, tax revenue, non tax revenue, जैसे कि इंटरेस्ट जो लोग दे रहे हैं, dividend, income tax, corporation tax, GST और भी बहुत सारी चीज़ें। अगर कैपिटल रिसीट की बात करें तो डेट, बोरोइंग जो गवर्नमेंट बोरो कर रही है, अगर मान लीजिए किसी बैंक से रुपया लिया, आरबीआई से रुपया लिया, non debt receipt, interest receipt और डिविडेंड जैसी चीज़ें आपको इसमें देखने को मिलेंगी कैपिटल रिसीट में। अगर आगे हम देखें, देखो वो तो पार्ट वन था जिसमें हमने देखा कि रिसीट क्या होगी, मतलब कि गवर्नमेंट रुपया लाएगी कहाँ से। अब क्वेश्चन आता है कि गवर्नमेंट रुपया खर्च कहाँ कहाँ करेगी। तो पार्ट टू में हमारा आता है एक्सपेंडिचर, यानी कि गवर्नमेंट जो रुपया खर्च करेगी उसको बोलते हैं हम use of money by the government is included. तो एक्सपेंडिचर कहाँ कहाँ होता है, ये भी दो पार्ट होते हैं इसके भी मेनली। एक होता है रेवेन्यू, यानी कि डायरेक्टली गवर्नमेंट रेवेन्यू दे देती है, डायरेक्टली कैश दे देती है लोगों को। कैश किसको देते हैं, कैश उसको देते हैं जहाँ से हमने लोन लिया है, उनको इंटरेस्ट पे करते हैं बैंक को, तो आप रुपया दोगे, डायरेक्ट दोगे ना। जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनको सैलरी दोगे तो आप तो नगद ही दोगे। सब्सिडीज़ अगर दी जाती हैं किसी भी अ, लोगों को तो वो भी आप कैश में देते हैं। पेंशन जो दी जाती है एक्स एम्प्लॉयज़ को, ये भी आप कैश में दोगे। और भी बहुत सारी चीज़ें। कैश मतलब आप अगर चाहो तो ऑनलाइन मीडियम से भी दे सकते हो, ऑफलाइन मीडियम से भी, लेकिन यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, कोई अदर प्रोडक्ट नहीं दे रहे, आप यहाँ पे मनी डायरेक्टली दे रहे हो। तो मनी जब भी डायरेक्टली किसी पर्सन को दी जाएगी वो आपका रेवेन्यू में आएगा। कैपिटल का मतलब होता है कि जब भी गवर्नमेंट कोई रोड्स, ब्रिज और पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाती है तो ये गवर्नमेंट लोगों को सर्व तो कर रही है, लोगों को चीज़ें तो दे रही है, लेकिन डायरेक्टली एज अ मनी नहीं दे रही। समझिए आप, डायरेक्टली मनी नहीं दे रही। यहाँ पे क्या ये कोई प्रोडक्ट दे रहे हैं या फिर कोई चीज़ ऐसी प्रोवाइड कर रहे हैं जिसका यूज आप भी कर सकते हैं, आने वाले टाइम में और भी लोग कर पाएंगे। तो पर्टिकुलर कोई एक सिंगल पर्सन इसे यूज नहीं कर सकता। रोड पे आप भी जा रहे हैं, हज़ारों लोग भी जा रहे हैं, लेकिन अगर लोन पे किया जा रहा है किसी बैंक को तो वो उसका खुद का है। अगर किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय को सैलरी दी जा रही है तो वो उसकी खुद की है, वो केवल खुद अपनी सैलरी को एंजॉय कर सकता है। लेकिन यहाँ पे रोड गवर्नमेंट जो बनाएगी उसको हज़ारों लाखों लोग एंजॉय कर, कर पाएंगे। तो ये आप समझ गए एक्सपेंडिचर और रिसीट में डिफरेंस समझ गए। ये अगर आपसे पूछा जाता है, कोई भी कन्फ्यूजन तो होगी नहीं वैसे आपको। अगर अब हम देखें इंडिया का जो एक्सपेंडिचर और रिसीट है, इनमें से क्या ज़्यादा है? क्या हमारी गवर्नमेंट, अ, जो कलेक्शन ऑफ मनी है ये ज़्यादा करती है, यानी कि रि-, अ, गवर्नमेंट के पास रुपया ज़्यादा है? जैसे आप, आप पर्सनली समझिए, आपकी इनकम ज़्यादा है और एक्सपेंडिचर कम है, तो उसमें आप समझिए गवर्नमेंट की इनकम ज़्यादा है यानी कि कलेक्शन ऑफ मनी ज़्यादा है या फिर एक्सपेंडिचर ज़्यादा है। तो इसको अगर टर्म के हिसाब से समझें, रिसीट ज़्यादा है या फिर एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, तो देखिए मोस्ट ऑफ द कंट्रीज अगर आप ऑल ओवर द वर्ल्ड देखोगे तो वो जनरली आपको फिस्कल डेफिसिट में देखने को मिलेंगी। फिस्कल डेफिसिट का मतलब ये होता है कि जब भी आप खर्चा ज़्यादा करते हैं, खर्चा यानी कि आपने सौ रुपये कमाए और आपने खर्चा कर दिया एक सौ बीस रुपये का, तो यहाँ पे इनकम तो आपकी कम हुई है ना, इनकम कम है, लेकिन आपका एक्सपेंडिचर जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो ये आता है आपका, इसको आप डिफाइन करोगे फिस्कल डेफिसिट से। तो जब भी आपकी, अ, गवर्नमेंट की जो spend, uh, government spend more than it collect is called fiscal deficit. Fiscal deficit का अगर फार्मूला देखें तो एक्सपेंडिचर ज़्यादा होता है रिसीट से। गवर्नमेंट स्पेंड सबसे ज़्यादा कहाँ करती है? सब्सिडीज़ में, जो कि हमारी इंडियन गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा सब्सिडीज प्रोवाइड करती है लोगों को, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा खर्चा किया जाता है, और इन्वेस्टमेंट में भी बहुत ज़्यादा रुपया लगाया जाता है। तो गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा स्पेंड करती है, ना कि कलेक्शन ज़्यादा करती है। तो हमारी जो गवर्नमेंट है वो फिस्कल डेफिसिट में आपको देखने को मिलेगी। एक और सेकेंड टर्म जो आती है वो है फिस्कल सरप्लस। फिस्कल सरप्लस क्या होता है? देखिए उसका उल्टा होता है, अपोजिट होता है। फिस्कल डेफिसिट में क्या था, खर्चा ज़्यादा होता था, इनकम कम थी, यानी कि रिसीट कम थी, एक्सपेंडिचर ज़्यादा था। इसमें क्या होता है, जो कलेक्शन ऑफ मनी है वो ज़्यादा होता है स्पेंड से, यानी कि एक्सपेंडिचर से। रिसीट यहाँ पे ज़्यादा होगी एक्सपेंडिचर से। और पूरे वर्ल्ड में अगर बात करें तो कतर और आइसलैंड ऐसे एग्जाम्पल हैं जो कि आपको फिस्कल सरप्लस देखने को मिलते हैं। यहाँ पे एक्सपेंडिचर काफ़ी ज़्यादा कम है लेकिन रिसीट बहुत ज़्यादा है, यानी कि गवर्नमेंट के पास रुपया खर्चा से ज़्यादा है। अगर रियल लाइफ की बात करें, सॉरी अगर ऐसे बात करें हम कि 2022 से 2023 तक गवर्नमेंट का जो, अ, फिस्कल डेफिसिट था वो कितना था, यानी कि मान लीजिए गवर्नमेंट ने रुपया कलेक्ट किया चार सौ रुपये और खर्चा कर दिया गवर्नमेंट ने छः सौ सोलह रुपये। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, इसको माइनस कर दोगे, इसमें से 616 में से माइनस करोगे चार सौ रुपये, तो कितना आ गया आपका फिस्कल डेफिसिट 216। तो यहाँ पे यही समझिए छः लाख छः सौ सोलह लाख करोड़ का यहाँ पे खर्चा हुआ गवर्नमेंट का, जबकि कलेक्शन ऑफ मनी क्या थी, ये करोड़ मान लीजिए आप, लाख करोड़, लाख करोड़, और ये लाख करोड़, 616 लाख करोड़ खर्चा हुआ, जबकि कलेक्शन ऑफ मनी कितना हुआ 400 लाख करोड़। तो फिस्कल डेफिसिट कितना हो गया 216 लाख करोड़, जो कि 6.9% है इंडिया की जीडीपी का। तो यहाँ पे आपको सारी कन्फ्यूजन दूर हुई होगी। और लास्टली अगर हम देखें कि यूएस का जो फिस्कल डेफिसिट है वो है फाइव टू सिक्स परसेंट के बीच में और चाइना का सेवन टू एट परसेंट के बीच में। आई होप कि आपको समझ में आया होगा Union Budget क्या होता है, किस तरीके से हमारे दो पार्ट होते हैं रिसीट और एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट किस तरीके से प्लान करती है, फिस्कल डेफिसिट क्या होता है और फिस्कल सरप्लस क्या होता है, गवर्नमेंट की जो करेंटली फिस्कल डेफिसिट है वो कितना है और कितनी यहाँ पे आपको, अ, परसेंटेज देखने को मिल रही है with GDP. So that's all in this video दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।